इरान ने इसराइल पर अब तक का सबसे बड़ा हमला किया है। इस बार बैलेस्टिक मिसाइल से अटैक किया गया। इरान की ओर से इसराइल पर एक दो नहीं बलकि एक सौ से जादा हमले किये गए हैं। बनाया गया है इरान की ओर से हलाकि इन बैलेस्टिक मिसाइलों को हवा में ही इसराइल की सेना बेसर कर दे रही है इंटरसेप्ट कर रही है और इस तरह से जवाब इसराइल की ओर से दिया जा रहा है इसराइल ने पहले से तयारी कर ली थी अमेरिका ने चेतावनी भी जारी क गया है ताकि आम जन की हानी ना हो और जो हमले इरान की ओर से हो रहे हैं उन हमलों का जवाब दिया जा रहा है। हो रही थी तो उस दोरान भी समुद्धिप चर्चा हूई और तब इमेडिका ने कहा था कि एरान बलिस्टीख हम्ला कर सकता है इस्राइल पर आपको बता दे इस्राइल में इस्राइल ने पूरी तरह से कसम खा लिए कि हिजिबुल्ला को वो अटेक किया गया है कहा ये जारा कि हसंनस्रला जिसकी मौत इसराइल की ओर से कर दी गई उस मौत से इरान बॉकलाया हुआ है हसन को एरान ने शहीद का दर्जा दिया है और साथ ही शोक का भी एलान किया और उसी की मौत का बदला लेने के लिए इतने बड़ा अटैक एरान की ओर से इसराइल पर किया गया है हाला कि अभी तक जो खबरा रही है उसके मौताबिक सौ से एक सौ पचास मिसाईले दागी गई है लेकिन अजराइल के ही पूर्व सानिका कहना है कि मिसाईलों की संख्या एक हजार से पंद्रा सौ के बीच है और इन सबी मिसाईलों को हवा में ही बेसर किया जा रहा है